तो फ्रेंट्स अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनेकेडमी लर्निंग एप पर प्लेलिस में जाके डाउनलोड कीजिए अनेकेडमी लर्निंग एप और सर्च कीजिए प्रतीक्षा आचार्य तो वहाँ पासकते हैं आप सभी अपडेट्स मेरी कोर्सेस के बारे में देख सकते हैं मेरे सारे लेसेंज और स्लाइट्स डाउनलोड करके देख सकते हैं उनको आफ लाइन तो अभी कीजिए डाउनलोड अनेकेडमी लर्निंग एप रिद्स वेल्कम टू मै चैनल मैं हूँ प्रतीक्षा और EBS के कोर्स को आगे बढ़ाती हुए चैप्टर 4 देख लेते हैं उसके नोट्स देख लेते हैं आकाश और हमारा सौर मंडल से संबन देते हैं तो चली स्टार्ट करते हैं टाइम वेस्ट नहीं करते हैं लेकिन इतना जरूर करिएगा कि वीडियो को लाइक ज आकाश की और आकाश में जितनी भी चीज़ें चमकती हैं जैसे सूर्य, चंद्रमा, तारे वह सभी क्या कहलाते हैं खगोले पिंड तो खगोले पिंड सूर्य, चंद्रमा और रात के समय जगमगाते लाखों पिंड होते हैं उनको खगोले पिंड कहते हैं नेक्स्ट है भ्रहमान का अध्यन कॉस्मोलोजी कहलाता है बिग बैंक सिधान जिसका प्रतिपादन जोज लेमिटेर के द्वारा किया गया और उनका कहना था कि जो अंत्रिक्ष है जो भ्रहमान है उसका निर्मान एक विशाल का अध्यर में बहुत भारी विस्पोट की वज़े से हुआ जो धेर था वो कई पदात के कड़ों में बट गया अंतरिक्ष में फैल गया जिसकी वज़ा से धीरे धीरे भ्रमान की रचना हुई तो ये बिग बैंक थियोरी कहलाई जाती है और असंखे तारों का जो सम्हू होता है वो आकाश गंगा यानि की मिलकी वे कहलाता है और हमारी जो आकाश गंगा है जिसमें हमारा सूर्य, हमारा चन्रमा, हमारे तारे जो हमें दिखाई देते हैं उस आकाश गंगा को मंदाकिनी कहा जाता है और इसकी आकरती जो है वो सर्पिल है मंदाकिनी की जो निकटम आकाश गंगा है वोह देव्यानी है उसका नाम देव्यानी है तारा क्या होता है खगोले पिंड जिसकी अपनी उश्मा होती है अपना ताप होता है और अपना प्रकाश होता है वोह एक तारा कहलाता है तारा जो होता है उसमें 70% हाइड्रोजन होता है और 25% हीलियम और बाकी 5% अन्य गैसे से बना होता है धुप तारा हमेशा उत्तर दिशा में ही आपको दिखाई देगा उत्तर दिशा में ही निकलता है पुराने जमाने में जब कमपास नहीं होते थे तो दिशा का जो निर्धारण करते थे वो धुख तारे से ही करते थे अगर रात में धुख तारा दिख रहा है जिस दिशा में वो उत्तर दिशा ही होती थी जैसा कि आपको बताया जो तारा होता है उसमें अपनी उश्मा, अपना प्रकाश और अपना ताप होता है उसी कारण जो सूर्य है वहाँ भी एक तारा है क्योंकि इसमें अपना उश्मा, अपना प्रकाश और अपना ताप है तो सूर्य भी एक तारा है अब हम बात करेंगे सौर मंडल यानकी हमारे सोलर सिस्टम के बारे में और उसमें सबसे पहले जो आता है वहा है सूर्य तो यहां सौर मंडल का मुखिया कहलाता है और यह केंडर में सौर मंडल के सेंटर में इस्थित है सूर्य जो है वो प्रत्वी से लगबग 15 किलो मीटर दूर है 15 करोड किलो मीटर दूर है और प्रत्वी पर सूर्य की किर्णों को पहुँशने में 8 मिनट 19 सेकंड का समय लगता है यहां मुख्यता हाइड्रोजन 71 और हीलियम 26.5 परसेंट गैस से बना है और इसमें नाभकिय सल्यन द्वारा उर्जा का उत्पादन होता है सूर्य ग्रहर के दौरान सूर्य का जो भाग दिखाई देता है उसे सूर्य कोरोना या किरीट कहते हैं और इसमें से X किर्णे निकलती है सूर्य के बाद अब हम पढ़ेंगे ग्रहों के बारे में यानि कि अपने प्लैनेट्स के बारे में ग्रहों में अपना प्रकाश नहीं होता सबसे पहले ग्रह क्या होते हैं उनमें अपना प्रकाश नहीं होता और ये सूर्य के प्रकाश से चमकते हैं ये संख्या में आठ हैं देखते हैं कौन-कौन से हैं पहला है बुद्ध जिसे मर्क्यूरी कहा जाता है शुक्र बीनस, प्रत्वी अर्थ, मंगल मास, प्रस्पती जुपीटर, शनी सैटर्न, अरून यूरेनस, एंड वरून नैप्चून तो ये आठ ग्रह हैं और अब इनके बारे में एक एक करके पढ़ेंगे लेकिन उससे पहले बता दें जो ग्रह होते हैं वो अपनी जगह पर घूमते रहते हैं जिसे घुरणन कहते हैं तो ग्रह अपने अक्षपर घूमते हैं और एक घुमा आपको पूरा करने में लगा जो समय होता है उसे घुरणकाल बोला जाता है परिक्रमण क्या होता है जब अपनी धुरी पर घूमते घूमते वह एक सूर्य के चारों और चक्र लगा लेता है उसे परिक्रमण कहते हैं ग्रह अपने अक्ष पर घूमते हुए सूर्य के चारों और भी घूमते हैं उसे ही परिक्रमण कहते हैं उपग्रह क्या होते हैं उपग्रह अपना प्रकाश नहीं होता है और वह ग्रहों के चक्क लगाते हैं तो ग्रह तो सूर्य के चक्क लगाते हैं तो वह ग्रह हैं और जो ग्रहों का चक्क लगाएं वह उपग्रह हैं सबसे पहले हम ग्रह में बुद्ध ग्रह के बारे में पढ़ेंगे तो बुद्ध ग्रह जो है वह सूर्य के सबसे नस्दीक का ग्रह है साथ ही यह सूर्य का चक्कल लगाने में 88 दिन लगता लेता है और सबसे कम परिक्रमण काल है क्योंकि यह सूर्य के बहुत नजदीक है तो यह जल्दी से सूर्य का चक्कर लगा लेता है कम दिनों में यानि कि 88 दिनों में जैसे जैसे ग्रहों की दूरी भरती जाएगी सूर्य से तो उनका जो परिक्रमर काल है यानि कि घूमने वाला चक्र है उसका भी time period भड़ता चला जाएगा तो यहाँ इसी वज़े से 88 दिन में सूर्य का चक्कर लगा लेता है और साथ ही यहाँ पर वायू मंडल का अभाव है तो इस ग्रह पर वायू मंडल नहीं है और इस वज़े से यहाँ पर दिन और रात के ताप में बहुत जादा अंतर रह वेता है इसी लिए यहाँ पर जीवन भी नहीं है साथ ही यहाँ पर पारा की अत्यदिक उपलब दता है इसी लिए इसका नाम mercury भी रखा गया है क्योंकि यहाँ पर पारा बहुत अधिक मात्रा में मिलता है और इधर घनत्व बहुत कम है नेक्स जो ग्रह है वो है शुक्र के बारें पढ़ेंगे जैसे कि मैंना बताया कि जैसे ही सूर्य से दूरी बढ़ती है वैसे ही दिन जो परिक्रमर काल है वहाँ भी बढ़ता चला जाएगा शुक्र जो है वीनस यानि की 255 दिनों में सूर्य का एक चक्कर लगाता है और यहाँ सबसे अधिक चमकीला ग्रह ह दव्यवान एवं आकार में प्रत्वी के बिलकुल समान है तो इसी वजह से इसको प्रत्वी की जुड़वा बेहन या प्रत्वी की बेहन या सिस्टर प्लैनेट भी बोला जाता है सरवादिक गरम ग्रह है शुक्र जो ग्रह है वो सारे ग्रहों में सबसे ज़्यादा ग्रम इस्टार भी बोला जाता है पूर्व से पश्यम की तरह घुड़न करता है बाकी जो ग्रह है वो जैसे प्रत्वी है या बुद्ध है ये बाकी ग्रह पश्यम से पूर्व की तरह घूमते हैं लेकिन शुक्र और एक और ग्रह है अरुण शुक्र और अरुण दो ऐसे ग्रह है जो पश्यम से पूर्व की तरफ न घूमकर पूर्व से पश्यम की तरफ घूमते हैं तो ये उल्टे घूमते हैं बाकी ग्रहों से इस्पेशली प्रत्वी को आप ध्यान में रख सकते हैं क्योंकि प्रत्वी पश्यम से पूर्व घूमत और सूर्यास्त पूर्व दिशा में होता है क्योंकि जो इसकी घुर्णन चक्र है वो बिल्कुल प्रत्वी की घुर्णन चक्र से विप्रीत है नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रत्वी की तो प्रत्वी सूर्य से दूरी में तीसरा ग्रह है और यहां समय लेता है 365 दिन 365 दिन में यह सूर्य का चक्कर लगाता है और इसका एक उप ग्रह है जिसे चन्रमा बोला जाता है यहाँ पर वायू मंडल है इसलिए जीवन है और इसको नीला ग्रह भी कहते हैं इसके बारे में डेटेर में हम आगे पढ़ेंगे अभी नेक्स जो ग्रह है वहाँ है मंगल यानकी मास और इसे 687 दिन लगते हैं सूर्य का एक चक्कर लगाने में यहाँ लारंग का दिखाई देता है और फोबोस और डीबोस या डीमोस इसके दो उप ग्रह है यहाँ पर एक बहुत उचा परवत है जिसे ओलंपिस मैसी या निक्स ओलंपिया भी कहा जाता है जो कि एक जुआला मुखी परवत है और यहाँ हमारी प्रतिवी परिस्थिप माउंट एवरेस से तीन गुणा बढ़ा है जो मंगल ग्रह का जो यह परवत है ओलंपिस मैसी वह एवरेस से भी तीन गुणा बढ़ा है साथ ही अब बात करेंगे नेक्स ब्रहसपती यानि की जुपीटर की और इसे बारा साल लग जाते हैं सूरे का एक चक्कल लगाने में बारा साल और यहां ग्रहों में सबसे बढ़ा है यानि की जो इसका आकार है वह सबसे बढ़ा है जिसकी वज़ा से इसको मास्टर आफ गौर्ड्स या मास्टर आफ गार्ड्स भी बोला जाता है इस्थर यहाँ जो ग्रह है हाइड्रोजन एवं हीलियम गैसों से मिलकर बना है और यहाँ पर मैथेन गैस विद्धिमान है साथ ही इसके चारों और धुंदले वले पाए जाते हैं और इसके सरवादिक उपग्रह यानि की 67 या 68 उपग्रह है तो कोशन आ सकता है कि कौन से ऐसा ग्रह है जिसके सरवादिक उपग्रह है तो आपका आंसर होगा ब्रहस्पती यानि की जुपीटर आगे बढ़ते हैं शनी की तरफ चलते हैं शनी है सैटर्न और इसे 29 साल 5 महीने लग जाते है शूरे का चक्कल लगाने में यहां गैसों का गोला है और दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है आफ्टर ब्रहस्पती इसे पीला ग्रह भी बोला जाता है गैलेक्सी लाइक प्लैनेट भी कहा जाता है चारों तरफ वलय पाए जाते हैं इसके सबसे बड़ा जो ग्रह इसका वो टाइटन है और इसके उब्रहों की संख्या बासट है और इसका जो सबसे बड़ा ग्रह है वो है टाइटन या टिटॉन नेक्स्ट जो ग्रह है अरुण को 84 साल लग जाते हैं सूरी की परिक्रमा करने में और यह पूर्वसे पश्शिम की तरफ घूमता है जो इसका ग्रण करम है वो पूर्वसे पश्शिम है चारों तरफ पांच वलय पाए जाते हैं मिथेन गैस के कारण इसका जो रंग है वो हरा दिखाई देता है नेक्स्ट ग्रह है वरुण इसको 164 साल लग जाते हैं सूर्य की परिक्रमा करने पर और सबसे दूर का ग्रह है सूर्य से और यह हलके पीले रंग का दिखाई देता है और यहां सूर्य से बहुत दूर होने की वज़ा से सबसे ठंडा ग्रह भी है वरुण नेक्स हम बात करेंगे प्लूटो यानिकी यम जो की पहले ग्रहों की संख्या में आता था नौवा ग्रह था लेकिन 24 अगस्त 2006 को आई ए यू यानिकी अंतरास्टे खगोले संग ने इसे ग्रहों की संख्या से बाहर कर दिया और इसे बौना ग्रह कहा जाता है प्लूटो यानिकी यम को आई ए यू के अनुसा ग्रह का जो संग्या थी ग्रह किसे कहा जाए तो उनका मानना था कि जो अपनी निश्यत कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करते हैं आकार में लगभग गोल हैं और अन्य ग्रहों की कक्षा को नहीं काटते हैं यानिकी अन्य ग्रहों के रास्ते में नहीं आते हैं वही ग्रह कहलाएंगे लेकिन जो यम था वो वरोण की कक्षा को काटता था तो इसलिए इसे ग्रहों की संख्या से बाहर कर दिया और अब यहाँ बौना ग्रह कहा जाता है नेक्स है छुद्र ग्रह एस्टरोइट की बात करेंगे तो मंगल और भ्रस्पती के अक्षाओं में छोटे छोटे पिंडों की एक पट्टी पाई जाती है जिन्हें छुद्र ग्रह कहते हैं और यह मंगल और भ्रस्पती के अक्षाओं में पाई जाते हैं यह आपको ध्यान लखना है क्योंकि question आ सकता है यह बहुत favorite question है UP के exam का क्योंकि बहुत सारे papers में आया है question के ऐसे कौन से ग्रहन जहां पर छुद्ध ग्रह पाए जाते हैं किसकी कख्शाओं में छुद्ध ग्रह पाए जाते हैं तो answer होता है मंगल और ब्रहसपती इसलिए आपको भी ध्यान लखना है और यह अनेक छोटे छोटे पिंड जो सूर्य का चक्कर लगाते हैं तो यह चुद्ध ग्रह के लाते हैं नेक्स्ट है धूमकेतू यान की पुच्छल तारा यह दूल गैस बर्फ के पिंड जो सूर्य के चारों और घूमते हैं उनसे बना है धूमकेतू की पूँच हमेशा सूर्य के विप्री दिशा में होती है हेली पुच्छल तारा जो एक धूम के तू यानिके पुच्छल तारा है हेली जो की 76 साल बार दिखाई देता है और पहली बार 1986 में देखा गया था अगला जो हेली धूम के तू है अब वह 2062 में दिखाई देगा नेक्स है तारा मंडल तारों का जो समू होता है वह तारा मंडल कहलाता है जैसे सब्तरिशी तारा जो आपने अपने आसमान में जरूर देखाऊगा साथ मंडलों का तारा होता है जिसे सब्तरिशी, ग्रेड़ बियर या उर्सा मेजर कहा जाता है यह साथ तारों का समू होता है अब हम अपने ग्रहा यानि की प्रत्वी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं प्रत्वी यानि की अर्थॉई यहाँ नीला ग्रह के नाम से भी इसे जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर तीन बटा चार भाग पानी है यानि कि जो प्रत्वी है वो 70 प्रतिशत पानी से घिरी हुई है जिसकी वैसे यह नीली दिखाई देती है प्रत्वी पूरी तरह से गोल नहीं है यह दुवों के पास चपती है यहाँ शूरे के चारों चक्कर लगाती है और यहाँ इसको पूरा चक्कर लगाने में 365 सई एक बटा चार दिन लगते हैं प्रत्वी अपनी धुरी पर पश्यम से पूर्व घूमती है, ध्यान रखिए प्रत्वी अपनी धुरी पर पश्यम से पूर्व घूमती है, यहाँ सूरी से 15 किलो मीटर दूर है, जब प्रत्वी सूरी से अधिक दूरी पर होती है, तब अपसौर कहा जाता है, यानि कि जो इ दो करोड किलो मीटर होती है और जब यह दूर होती है 15.2 करोड किलो मीटर दूर होती है तो वह स्थिती अपसौर कहलाती है जो की 4 जुलाई को होता है जो की 4 जुलाई को होता है और जब प्रत्वी सूर्य के पास आती है तो उस स्थिती को उपसौर बोला जाता है जब प्रत प्रत्वी और सूरी की दूरी है वो कम हो जाती है और सबसे कम जो दूरी होती है वो होती है 14.7 करोड किलो मीटर नॉर्मल 15 करोड किलो मीटर है लेकिन बहुत दूर जाएगी तो वो 15.2 करोड किलो मीटर हो जाएगी और जब सूरी के पास आती है तब वो 14.7 करोड किलो मीटर की दूरी हो जाती और यहां इस्तिती तीन जन्वरी को होती है जब प्रतवी सूर्य के निकट होती है प्रतवी अपने अक्षिपर एक चक्कर पूरा करने में तेज, घंटे, छपपन, मिनट और चार सेकिंड का समय लेती है प्रतवी के जिस भाग पर सूरी की रोशनी होती है वहां दिन और उसके विप्रीत जहां सूरी की रोशनी प्राप्त नहीं होती वहां रात होती है और दिन और रात को भिवाजित करने वाले ब्रत को प्रदिप्ति ब्रत कहते हैं और आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, प्रदिप्त ब्रत एक तरफ आपको रात दिखाई दे रही होगी, और एक तरफ आपको रोश्णी यानि की दिन दिखाई दे रहा होगा, तो जो बीच में लाइन है, वही प्रदिप्त ब्रत कहलाता है. प्रत्वी पर जो अपनी धुरी पर घूमती है, पश्यम से पूर्व, उसकी वज़ा से रितू परवर्तन होते हैं, तो प्रत्वी का अपनी धुरी पर सूर्य के चारों चक्कर लगाना परिक्रमण है, और इस परिक्रमण के कारण प्रत्वी पर रितू परिवर्तन, यानि की गर्मी, सर्दी, बसंत और शरद होते है 21 जून को सबसे लंबा दिन और सबसे लंबी रात होती है यहां सूर्य करकरेखा पर लंबा चमकता है यानि कि सूर्य की जो चमक है वो करकरेखा पर सीधी पड़ती है और जिसकी वज़े से दिन जो है वो लंबा होता है और वहर डेट है 21 जून और यहां पर उत्तरी गोलाद में ग्रीश्म रितू होती है साथी 22 दिसंबर को दक्षनी गोलाद में दिन लंबा होता है और राज छोटी होती है क्योंकि यहां सूरिज जो है मकर रेखा पर सीधी पड़ती है और दक्षनी गोलाद में ग्रीश्म रितू होती है जिसकी वैसे इसी वज़े से आस्टेलिया दक्षन अफरिका अर्जंटीना आदी दक्षनी गोलाद के जो देश हैं वहां पर रोग गर्मियों में क्रिस्मस मनाते हैं तो 22 दिसंबर को जैसे हमारी साइड बहुत ठंड होती है लेकिन दक्षनी गोलाद में वहीं गर्मी होती है नेक्स जो डेट है वो है 21 मार्च और 23 सितंबर सोर्य विशुवत रेखा यानि कि भूमद रेखा यानि एक्वेटर पर लंबत चमकता है लंबत पड़ती है सीधी पड़ती है और इसकी वज़े से यहाँ 21 मार्च और 23 सितंबर को दिन और राद बराबर होते है उत्तरी वा दक्षनी धुब में 6 महीने दिन वा 6 महीने राद होती है नेक्स चंडमा प्रतवी का अकेला उपग्रह है प्राक्रतिक उपग्रह है चंडमा यहाँ अपने अक्षपर घूमते हुए प्रतवी का चकर लगाता है और यहाँ एक चकर 27 दिन 8 घंटे में पूरा करता है पूर्णिमा क्या होती है, फुल मून की रात होती है, जिस दिन चन्रमा पूरा दिखाई देता है आपने देखा होगा और अमावस्या यानि की न्यू मून जिस दिन चन्रमा दिखाई ना दे पूर्णिमा एवं अमावस्या में 15 दिन का अंतर होता है चन्रमा में अपना प्रकाश नहीं होता और यह सूर्य से जो प्रकाश है वह सूर्य से गहर करता है जब सूर्य का जो प्रकाश चन्रमा पर पड़ता है वही हिस्सा हमें चमकता हुआ दिखाई दे रहा होता है चन्रमा का जो अध्यान होता है चन्रमा का अध्यान वह सेलेनोलोजी कहलाता है चन्रमा प्रत्वी से 3,84,400 किलोमीटर दूर है चन्रमा का प्रकाश प्रत्वी तक पहुँचने में 1 मिनट 28 सेकंड का समय लेता है और प्रतम व्यक्ति जो चंदरपा पर जाने वाले थे वो थे नील्म, आम्स्टॉंग और दूसरे थे एडविन, एडरिन तो यहाँ पर यह आपका चैप्टर खतम होता है I hope आपको अच्छे लगे हो नोर्स तो लाइक जरूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें नेक्स्ट वीडियो जल्दी अप्लोड होगा अभी के लिए इतना ही बाई बाई, टेक केर और थेंक्स वर वाचेंग